अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम एक तलबा से बात करते हैं। सबसे पहले आपको मुबारकबाद हो।
Thank you so much, आपका बहुत शुक्रिया।
जी, आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की?
उर्दू एंड इकबालियात।
उर्दू एंड इकबालियात में। आप जो इस डिग्री का किसको क्रेडिट देना चाहेंगे?
अपने असातिज़ा को, अपने वालिदैन को, अपने घर वालों को।
आप गोल्ड मेडलिस्ट हैं, आप क्या गोल्ड मेडलिस्ट को ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, सारा दिन सारी रात पढ़ना पड़ता है?
नहीं, सारा दिन और सारी रात तो नहीं पढ़ना पड़ता, लेकिन जितना भी इंसान पढ़े वो समझ के पढ़े और जो भी वो मेहनत करे दिल से मेहनत करे। लगन जो है वो सबसे ज़्यादा सच्ची होनी चाहिए। पढ़ना इतना ज़रूरी नहीं है, रट्टे मारने ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो आप पढ़ें वो दिल से पढ़ें।
आप अपने जूनियर जो तालिब इल्म है, तलबा है, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे कि वो भी आपकी तरह गोल्ड मेडलिस्ट हासिल कर सकें या मेडल ले सकें ताकि वो भी बेहतर नज़र आएँ, दूसरों से सुपीरियर नज़र आएँ?
उन्हें मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि वो रट्टे कम से कम लगाएं, पढ़ाई पे जो है वो मेहनत करें, दिल लगा के पढ़ें, जो भी पढ़ें वो समझ के पढ़ें और उसे उसे अपनी लाइफ पे जो है वो इम्प्लीमेंट भी करें उसका।
आपने वक्त गुजारा जो है यूनिवर्सिटी में, कुछ लम्हात होते हैं अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, तो हम अच्छे लम्हात का जिक्र करना चाहेंगे। आपको क्या इस अच्छे लम्हात गुजरे यूनिवर्सिटी में?
यूनिवर्सिटी में ये क्या साथ साथ जो सीखने का मौका मिला वो बहुत अच्छा रहा, जो एक्सपीरियंस, क्योंकि जब मैं इस डिग्री में आई थी तो मुझे इसकी ज़रा भी जो है वो नॉलेज नहीं थी, लेकिन असातिज़ा कराम से सीखा और अब यहाँ पे और इसी साल मुझे गोल्ड मेडल भी मिला है और मेरी एज अ लेक्चरर अपॉइंटमेंट भी हुई है।
अच्छा, आपने एम ए उर्दू एंड इकबालियात में की है। हम जो है अपने इकबाल को भूल गए हैं, तो आप क्या हवाले से हम तक हमें बताएंगे कि हम अपने इकबाल को याद करें ताकि हम फिर दोबारा इस कौम जो है बुलंदियों पर चली जाए? अपने
देखिए, असल में हमारा अलमिया यही है कि हम सिर्फ इकबाल को याद करके बुलंदियों पे जाना चाहते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अगर आप सिर्फ ख़ुद को पहचान लें तो भी आप बुलंदियों पे जा सकते हैं।
आखिर में हमारे व्यूअर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
कि जो भी करें वो उसके अंदर डिवोशन होनी चाहिए, आप जो है वो सच्ची लगन होनी चाहिए, आपको अज़म कर लें और उस पर डट जाएं, इंशाल्लाह कामयाबी आपके कदम ज़रूर चूमेगी।
ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम एक तालिब इल्म से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो, आपने डिग्री हासिल की।
जी बिल्कुल, thanks a lot, आपका शुक्रिया।
आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की है?
मेरा जी सब्जेक्ट था बी एस प्रोग्राम जो बेसिकली होता है वो था media studies, B S media studies था। तो उसमें मैं अल्हम्दुलिल्लाह सिल्वर मेडलिस्ट बना हूँ।
अच्छा, माशाअल्लाह।
तो thanks to almighty अल्लाह और मेरे पेरेंट्स की जो दुआएं थी वो मैं शुक्रगुजार हूँ अपने रब ताला की ज़ात का, जिन्होंने मुझे।
तो आप माशाअल्लाह सिल्वर मेडल आपने हासिल किया। आज के दिन आप कैसा फील कर रहे हैं? बाकी लोगों से आप सुपीरियर नज़र आ रहे हैं, बेहतर अलहदा नज़र आ रहे हैं किस्म से।
देखिए, ये एक स्टूडेंट के लिए हमेशा से एक ऑनर होता है कि वो मेडलिस्ट बने, तो मैं प्राउड फील कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये रब ताला की ज़ात का करम है कि उन्होंने मुझे इस इज़्ज़त से नवाजा। So thanks to almighty Allah.
आपके आपने डिग्री चार साल पढ़ा आपने, इस दौरान में आपके कोई काफ़ी सारे जो मसाइल भी पेश किए होंगे, कुछ अच्छे लम्हात भी होंगे, कुछ बुरे लम्हात भी होंगे, तो कोई अच्छे लम्हात जो आपको याद हों उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बीइंग अ स्टूडेंट, स्टूडेंट की लाइफ में बहुत सारे ऐसे मौक़े आते हैं जहाँ पर आ, उसको ज़रूरत होती है, उसके डिफ़िकल्टीज़ भी आती हैं स्टूडेंट को, तो उन सारी इन मुश्किलात के बाद लेकिन एक दिन ऐसा आता है जब आप सक्सेस फील करते हो, आप सक्सेस हो जाते हो, तो उन सारों के बाद मैं अल्हम्दुलिल्लाह प्राउड फील कर रहा हूँ और मुझे अल्लाह ताला ने ये इस नेमत से नवाजा। ये मेरा मेडल मैं आपको दिखाना चाहूँगा कैमरे में कि this is my proud कि मैंने इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की है और इसमें मेरे दोस्तों की दुआएं भी थीं, मेरे वालिदैन की भी दुआएं थीं, तो मैं बस अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ।
आप माशाल्लाह आप जूनियर को क्या मैसेज देना चाहेंगे कि वो भी अपने जो पढ़ाई पर तवज्जो दे ताकि वो भी मेडलिस्ट बन सके?
जी बिल्कुल, जैसा कि हमारा ये सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम, अब सेमेस्टर सिस्टम है यूनिवर्सिटीज़ में, मैं स्टूडेंट्स को ये पैगाम देना चाहूँगा कि फॉर the first day आप मेहनत करो, हार्ड वर्क करो, बार बार करो, और जैसे कायद ने फरमाया था कि काम काम और सिर्फ काम, और ये जो आ, मंजिल है ये ऐसे नहीं मिल जाती, आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता है, उसके बाद कुछ चीज़ें मिलती हैं। तो पहले ही दिन से आप कोशिश करें। मैं स्टूडेंट्स तमाम को जो हमारे जूनियर्स हैं उनको मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप आएँ आप यूनिवर्सिटीज़ में तो आप दूसरी चीज़ों को पीछे रखते हुए अपनी प्रायोरिटी जो है वो अपनी अपनी स्टडीज़ को बनाएं, क्योंकि आप यहाँ पर पढ़ने आए हैं, बीइंग अ स्टूडेंट, बीइंग अ तालिब इल्म, आप इल्म की तलब के लिए आई हैं आए हैं तो आपकी फ़र्स्ट प्रेफरेंस वही होनी चाहिए।
आपकी कोई जॉब भी हो चुकी है या आप आगे पढ़ाई कर रहे हैं आगे कंटिन्यू?
जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं जॉब होल्डर हूँ और मैं मीडिया से ताल्लुक़ है मेरा, तो तो मैं भी एज ए जर्नलिस्ट जैसे आप हैं मैं भी जर्नलिस्ट हूँ, तो बस ये है।
तो आप मीडिया के स्टूडेंट हैं, तो आप कोई पॉजिटिविटी या रोल लेकर अदा करेंगे मीडिया के हवाले से?
जी बिल्कुल, हमारा जो मीडिया है ख़ासकर ये तो बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम पे, क्योंकि बीइंग अ मीडिया स्टूडेंट और मीडिया स्कॉलर के एक, एक इंसान को चाहिए कि हमारा जो आजकल फोर्थ पिलर कहा जाता है मीडिया को, तो चाहिए ये कि मीडिया हमेशा से पॉजिटिव रोल प्ले करता रहे और आइंदा भी करेगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं भी जाके इंशाअल्लाह for the betterment of the humanity मैं बहुत सारा काम करूँगा इंशाअल्लाह, क्यों नहीं।
आप लास्ट में हमारे व्यूअर्स को क्या पैगाम देना चाहेंगे?
बस मैं पैगाम ये देना चाहूँगा कि पाकिस्तान आपकी धरती है, हम सब की धरती है, इसकी बेटरमेंट के लिए, इसकी फ़लाह के लिए, इंसानियत के लिए सब कुछ करें आप, जहाँ तक आपको कुछ करना पड़ा, हदूद में रहकर पाकिस्तान की जो पाकिस्तान की कौम है वो उस सबको यूनिटी, हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यूनिटी की, तो यूनिटी चाहिए हमें। तो सबको मैं ये कहना चाहूँगा, लिव फॉर अदर्स, दूसरों के लिए जियो और दूसरों के लिए ज़िंदगी गुजारो। आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी यही होनी चाहिए, क्योंकि रब ताला की ज़ात ने हमें इसीलिए भेजा है कि फ़लाह इंसानियत के लिए। तो जितना हो सके मैं रिक्वेस्ट करूँगा हमारी तमाम कौम से, जितने भी हमारे यंगस्टर्स मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, सबको मैं ये कहना चाहूँगा कि कोशिश करें कि बेटरमेंट ऑफ the humanity आप सोसाइटी को बिल्ड करें। Thank you.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे साथ मेडलिस्ट हैं, आ, इनको सबसे पहले मुबारकबाद हो आपको। आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की है?
टेली कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में।
आप इस जो मेडल का क्रेडिट किसे देना चाहेंगे?
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि <clears throat> जो मेरी तालीम व तरबियत में जो सबसे बड़ा हाथ है वो मेरे वालिदैन का है, उसके बाद मेरे असातिज़ा का है और उस, उसके बाद दोस्तों का है। इन सब का मेरा शुक्रिया।
अच्छा माशाल्लाह। तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, बात यही है कि सबसे पहले तो वालिदैन को क्रेडिट जाता है, उसके बाद हमारे जो असातिज़ा हैं, जो टीचर्स हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया हमारे साथ, तो हमारी अचीवमेंट में उन्होंने मतलब उनका एक बहुत बड़ा हाथ है। उसके अलावा जो हमारी कंपनी थी, दोस्त थे, उन सब की मतलब एक अच्छी कंपनी की वजह से भी एक इंसान जो है ना बहुत अच्छी अचीवमेंट की तरफ जा सकता है। तो हमारे जितने भी दोस्त और फेलोज़ थे, तो उनकी जो एक कंपनी थी, उन्होंने भी हमें जो है ना इस अचीवमेंट की तरफ बहुत मतलब हेल्प किया हमें पहुँच पहुँचने के लिए।
अच्छा माशाल्लाह। क्या ये जो मेडलिस्ट होते हैं इनको क्या ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, सारे दिन सारी रात पढ़ते रहते हैं?
बिल्कुल, पढ़ाई को तो ज़ाहिर सी बात है फ़र्स्ट प्रायोरिटी देनी पड़ती है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको निगेट करना पड़ता है। अगर आप मतलब एग्जामिनेशन के करीब हैं तो बहुत सारी अपनी प्रायोरिटीज़ को पीछे रखना पड़ता है और सिर्फ स्टडी को सामने रखना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मेहनत के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। तो एफ़र्ट जो है ये ज़रूरी एक चीज़ है। तो एफ़र्ट, मैं ये कहूँगा कि एफ़र्ट का सिला तो लाज़मी मिलता है, तो जो जितनी एफ़र्ट करता है उस हिसाब से उसको जो है ना मिलता है, और एफ़र्ट इसके लिए ज़रूरी है।
आप जो जूनियर तालिब इल्म हैं उन लोगों को क्या मश, जो है ना मशवरा देंगे, नसीहत करेंगे कि वो भी पढ़ें और आपकी तरह मेडलिस्ट बने?
जी बिल्कुल, पढ़ेंगे तो वो अपना फ़ायदा करेंगे और इंशाअल्लाह हम भी उनको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा पढ़ने की मोटिवेट करेंगे उनको कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा पढ़ें और यहाँ से भी अच्छी डिग्री लें और बाहर किसी यूनिवर्सिटी में जाएँ तो वहाँ भी जाके नाम रोशन करें।
जी आ, तो आपने कोई जॉब भी हासिल कर ली है कि नहीं कि नहीं है?
जी बिल्कुल, अभी जो है ना इंशाअल्लाह अप्लाई कर रहे हैं और मैं इधर वाइटल टेक में जो है इंटर्नशिप भी कर रहा हूँ और जैसे और इंशाअल्लाह जहाँ भी मिली ज़रूर करेंगे।
जी जी ठीक है। आखिर में आप हमारे व्यूवर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैसेज यही है कि एजुकेशन जो है बहुत एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है पाकिस्तान की प्रोग्रेस के लिए और इसकी तरक्की के लिए। तो एजुकेशन से पीछे नहीं हटना चाहिए। और यूनिवर्सिटी में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो आके अपने कैरियर को तबाह भी कर लेते हैं, ज़ाया कर लेते हैं, टाइम वेस्ट करते हैं। तो उनके लिए मेरा ये मैसेज है कि वो टाइम को ज़ाया किए बगैर और जो है ना यूनिवर्सिटी के ये जो गोल्डन टेन्योर है इसको स्टडी की तरफ ज़्यादा फोकस करें इसके अंदर, और बजाय इसके कि इधर उधर घूमना और जो है ना टाइम वेस्ट करना, ये बिल्कुल उनके जो है ना गोल के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए ये बेहतर चीज़ नहीं है। तो पाकिस्तान की अगर तरक्की चाहते हैं तो पढ़ना और अच्छे तरीके से पढ़ना ये बहुत ज़रूरी ज़रूरी चीज़ है।
हमारे व्यूवर्स के लिए आपका मैसेज क्या होगा?
जी बिल्कुल, सब बच्चों को सब बच्चों को मेहनत करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा और अपना मुस्तकबिल खुद संवारें।
जी ठीक है, thank you so much.
Okay sir.
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हम एक गोल्ड मेडलिस्ट से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो, आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की है?
Thank you very much. मैंने कॉमर्स में एम कॉम किया है, मैंने अकाउंटिंग एंड फाइनेंस में।
तो आज आप माशाल्लाह गोल्ड मेडलिस्ट थे, आप कैसा फील कर रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं?
जी बिल्कुल, हम प्राउड फील कर रहे हैं, बल्कि ना सिर्फ हम बल्कि हमारे पेरेंट्स भी जो हैं वो प्राउड फील कर रहे हैं।
अच्छा, तो आपने कॉमर्स में डिग्री हासिल की है, तो आगे आपका फील्ड में जाने का इरादा है या आगे इसमें कोई आगे एम फिल करने का इरादा आपका?
जी इंशाल्लाह दोनों फील्ड में भी और साथ साथ स्टडी इंशाल्लाह एम फिल और उससे आगे पी एच डी तक है हमारा प्रोग्राम।
अच्छा माशाल्लाह। तो आप जो जूनियर तलबा हैं वो जो जो आपके, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे ताकि वो भी आपकी तरह गोल्ड मेडलिस्ट बन जाएं या मेडलिस्ट बन जाएं, पढ़ें, मेहनत करें?
जी बिल्कुल, उनको भी मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि मेहनत जो इंसान करता है उसको उसका रिवार्ड ज़रूर मिलता है, चाहे वो गोल्ड मेडलिस्ट हो या ना हो, लेकिन रिवार्ड ज़रूर मिलता है। और उनके जो है पेरेंट्स वो प्राउड फील करते हैं। बिल्कुल उनको जो है वो मेहनत और लगन से अपनी स्टडी करनी चाहिए।
अच्छा, ये जो यूनिवर्सिटी में जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, जो ज़्यादा पढ़ते हैं सारा दिन सारी रात, इनको थीटा क्यों कहा जाता है? थीटा का काम टाइम एक मशहूर होती है,
नहीं, इस तरह की तो कोई बात नहीं है। मेरे ख्याल में तो कोई इतना ज़्यादा स्टडी नहीं करता यूनिवर्सिटी लेवल पे आके, क्योंकि यहाँ पे आप बहुत कुछ सीख चुके होते हैं। यहाँ सिर्फ आपकी ग्रूमिंग हो रही होती है, ना आप स्टडी से ज़्यादा अपनी जो ग्रूमिंग पे जो है वो आप ध्यान देते हैं।
तो क्या ये जो होते हैं इनको सारा दिन सारी रात पढ़ना पड़ता है कि इतना ज़रूरी नहीं है ये?
नहीं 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 ऐसी कोई बात नहीं है, ना सारा दिन पढ़ना पड़ता है ना सारी रात, लेकिन ये है कि आपको जो आपका डेली का वर्क है वो आपको डेली करना पड़ता है।
ठीक है, तो आपने जो टाइम गुजारा है ये कुछ अच्छे लम्हात होंगे, कुछ आपके बुरे लम्हात भी होंगे, तो हम अच्छे लम्हात का जिक्र करना चाहेंगे, तो वो कैसे गुजरे आपके, हमारे साथ शेयर करें।
जी हाँ बिल्कुल, अच्छे लम्हात जो भी यूनिवर्सिटी में होते हैं लेवल पे, यहाँ पे सारे ही अच्छे हमारे जो हैं वो लम्हात होते हैं और इनको हम बिल्कुल हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया, ना सिर्फ स्टडी बल्कि स्पोर्ट्स और दीगर जो हमारे हुए हैं इवेंट्स उनको हमने अच्छी तरह इंजॉय किया और एक बहुत ही अच्छा हमारा जो है एक्सपीरियंस था।
आखिर में हमारे व्यूवर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
यही कि वो स्टडी करें, हाँ, और अपने पेरेंट्स के लिए वो प्राउड जो है बने, प्राउड का वजह।
ठीक है, thank you so much. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हम एक गोल्ड मेडल से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो, आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की है?
Thank you. मैंने अप्लाइड साइकोलॉजी में
अप्लाइड साइकोलॉजी में हासिल की है आपने। तो आप आज गोल्ड मेडलिस्ट है, तो आप कैसा फील करें, कैसा?
आ, बहुत अच्छा फील हो रहा है। मेरे पेरेंट्स, मेरे टीचर्स और उन सब की जो मेहनतें हैं, उनकी काविशें हैं, उनकी वजह से आज मैं इस जगह पे पहुंचा हूँ। सबसे पहले तो मैं उनका thank you और बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने टीचर्स का, अपने पेरेंट्स का और उन सब लोगों का जिन्होंने मुझे हेल्प आउट किया।
आपने साइकोलॉजी में साइकोलॉजी में डिग्री हासिल की, क्या इसका जॉब स्कोप है हर फील्ड इसका?
जी बिल्कुल, जॉब जो है वो बिल्कुल इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है और कंटिन्यूसली जो स्कोप ज़्यादा से ज़्यादा होता जा रहा है।
तो आपका भी जॉब जॉब करने का इरादा है या आगे पढ़ने का इरादा आपका?
आ, मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है एम एस में अप्लाई करने का सोच रहा हूँ।
अच्छा,
नेक्स्ट डिग्री के लिए।
तो जो जो जूनियर तलबा हैं उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, आप की तरह वो भी जो है ना बेहतर मेडलिस्ट बन जाएं?
हाँ बिल्कुल, मैं उनको यही कहूँगा कि मेहनत करें, बहुत ज़्यादा मेहनत करें और इस मुकाम तक पहुँचें कि आपके पेरेंट्स जो हैं वो आप पर फ़ख्र कर सकें।
तो आपने जो मेडल हासिल, कितनी आपको मेहनत करनी पड़ी थी? आप कितने दिन दिन में कितनी दफ़ा कितना दिन घंटे पढ़ते थे आप?
देखें, घंटे ज़्यादा होने से या उसका इससे कुछ ताल्लुक़ नहीं है। एक्चुअली आपको कुछ टाइम टेबल, स्केड्यूल्स वगैरह सेट करने होते हैं, उसके अकॉर्डिंगली आप चलते जाएं तो आप सक्सेसफुल हो सकते हैं।
तो आपने पढ़ाई के साथ साथ कोई गैर निसाबी सरगर्मी में भी हिस्सा लिया कि नहीं लिया?
जी बिल्कुल, मैं अपने डिपार्टमेंट में काफ़ी सारे जो हैं गैर निसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेता रहा हूँ। मैं कोऑर्डिनेटर रह चुका हूँ अपने डिपार्टमेंट का। इसके अलावा और भी जितने प्रोग्राम्स वगैरह होते थे, इवेंट्स होते थे, वो मैं ऑर्गेनाइज़ करवाता रहा हूँ।
तो आप माशाल्लाह से गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, साथ साथ आप गैर निसाबी सरगर्मी में भी हिस्सा लेते रहे हैं। तो उन जो तलबा हैं जो जो सारा सिर्फ गैर निसाबी सरगर्मी में हिस्सा लेते हैं, पढ़ते नहीं हैं, तो उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे वो दोनों को मैनेज कर सकें?
I think दोनों को साथ साथ रखना चाहिए, गैर निसाबी सरगर्मियाँ भी होनी चाहिए और स्टडी भी कंप्लीट, जो आवर्स हैं वो कंप्लीट करने चाहिए। दोनों को बैलेंस करना चाहिए ताकि आप अपना जो आपका असल फोकस है उस पर आप ज़्यादा तवज्जो रखें। वो ज़ाहिर है हमारा स्टडी है तो स्टडी को ज़्यादा अच्छी तरह से करना चाहिए।
तो आखिर में हमारे व्यूअर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
व्यूअर्स को मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि स्टूडेंट्स की जो हौसला अफजाई करें, अपने जो आपके बच्चे हैं उनको स्कूल्स वगैरह भेजें, कॉलेजेस भेजें और यूनिवर्सिटीज़ में भेजें ताकि हम लोग जो हैं एक बेहतर कौम की तश्कील कर सकें।
Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम एक मेडलिस्ट से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो।
खैर मुबारक।
आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की है?
मुताला पाकिस्तान।
पहला पाकिस्तान में। तो आपने जो सिल्वर मेडल हासिल किया है, ऐसा क्रेडिट आप किसे देना चाहेंगे?
मैं अपने पेरेंट्स को देना चाहता हूँ क्योंकि उनकी दुआओं और उनकी मेहरबानी की वजह से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ और उनकी मेरे मेरे पीछे जो कामयाबी का हाथ है वो मेरे वालिदैन का है।
क्योंकि उन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, इस वजह से मैं आज इसका हकदार हूँ। मेडल जो मैंने पहना हुआ है। I love my parents, thank you.
अच्छा, माशाल्लाह। तो आपका इसके बाद नेक्स्ट जॉब करने का इरादा है या फिर आगे एम फिल करना चाह रहे हैं, आप आगे पढ़ना चाह रहे हैं?
इंशाल्लाह आगे भी पढ़ेंगे और जॉब कर भी रहे हैं, करेंगे भी सही।
अच्छा, तो आप जो जूनियर तलबा है उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे कि जो है आपकी तरह वो भी मेडलिस्ट बन जाएं?
मैं उनको ये मैसेज देना चाहता हूँ कि वो स्टडी पे फोकस करें जितना हो सके, क्योंकि अगर वो पढ़ेंगे तो तो ही उनको ये मेडल मिलेगा, अदरवाइज़ वो इसके हकदार नहीं होंगे।
अच्छा, तो आपने जो ये वक्त गुजारा है आपने यूनिवर्सिटी में, आपके कुछ अच्छे लम्हात होंगे, वो हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे?
बहुत ही अच्छे लम्हात हैं क्योंकि चार साल मैंने इधर गुजारे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे दोस्त अहबाब सारे, हॉस्टल लाइफ मैंने गुजारी है माशाल्लाह, बहुत ही अच्छे लम्हात गुजरे हैं यहाँ पे।
तो आपने हॉस्टल लाइफ गुजारी है, तो हॉस्टल लाइफ में क्या मुश्किलात पेश आती हैं एक तालिब इल्म के लिए?
कुछ भी नहीं, सब कुछ अच्छा ही होता है, जैसे घर का होता है वैसे इधर भी है, वैसे ही होता है माशाल्लाह। हमने हम तो जहाँ रहते थे अली हाल में रहते थे माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा खाना पीना सब कुछ अच्छा था, रहना सहना।
तो यहाँ के जो अली हाल का या जो हाल है उनका खाना अच्छा बेहतर था, सहूलियत प्रोवाइड की जाती थी सर?
हाँ जी, ज़बरदस्त, बिल्कुल जैसे घर का खाना होता है वैसे अली हाल का खाना होता है माशाल्लाह। वो उन्होंने किसी की चीज़ की हमें कमी नहीं दी, जो चीज़ हमारा दिल करता था हम वही वही जाके खाते थे, वही हमें वो प्रूव करके देते थे।
अच्छा, आखिर में हमारे व्यूवर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
Thank you interview लेने के लिए।
नाज़रीन, हम एक तालिब इल्म से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो, आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल किया है?
खैर मुबारक सर, बहुत शुक्रिया। मैंने बी एस मीडिया स्टडी में अपनी जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट की है अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा, माशाल्लाह। तो आप ये जो डिग्री हासिल की है, आपने इसका क्रेडिट किसे देना चाहिए, किसी को देंगे?
इसके पीछे तो एक बहुत बड़ी जैसे तारीख़ कहते हैं वही है। इसके पीछे मेरे वालिदैन का किरदार है सबसे पहले, मेरे मौला कायनात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की इसमें रहमत भी शामिल है, उनकी नज़र करम है जो मुझे यहाँ तक लाई, और मेरे असातिज़ा का जो है मेन किरदार है जो मुझे यहाँ तक ले आए और मैं आज इस मकाम पे हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बहुत से कम लोग ऐसे होते हैं जो इस हद तक पहुँचते हैं अपनी ग्रेजुएशन तक। बहुत से मसाइल हैं हमारे मुल्क में और मैं उन खुश नसीब लोगों में से हूँ जिन्होंने डिग्री कंप्लीट की अल्हम्दुलिल्लाह।
आपके यूनिवर्सिटी में कोई गुजरे हुए लम्हात जो यादगार हों, आपको याद हो, उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे?
ये है कि वक्त जो भी है वो गुज़र जाता है। जैसे महमूद गज़नवी ने अपने एक उसको कहा था कि ग़ुलाम को कि कोई ऐसा लफ्ज़ कुंदवा के आइए जो मैं खुशी के वक्त देखूं तो रोने लग जाऊं और अगर रो परेशानी के वक्त देखूं तो खुश हूं। तो उन्होंने लिखवाया था कि ये वक्त भी गुज़र जाएगा, तो जैसा भी वक्त हो वो तो गुज़र जाता है, किसी के लिए नहीं ठहरता। हाँ, एक अच्छी यादें जो होती हैं वो हमेशा छोड़ती हैं अपने नकूश, और बेशक कभी नहीं भूलने वाली ये यादें।
तो आप मीडिया स्टडी के स्टूडेंट हैं, तो आप आपको मालूम है कि जो मीडिया है वो कुछ नेगेटिव रोल भी अदा कर रहा है। इस हवाले से आपका क्या रो, आप रोल अदा करना चाहेंगे कि हम उसको पॉजिटिविटी की तरफ कन्वर्ट कर दें मीडिया को?
ये है कि हमारा मीडिया बिल्कुल अभी मैच्योर नहीं है और हम उम्मीद करते हैं, अच्छे की हमेशा उम्मीद करनी चाहिए। हमारा मीडिया इंशाल्लाह बहुत जल्द मैच्योर होगा। जब ये पढ़े लिखे लोग मीडिया में जाएंगे तो साफ ज़ाहिर है एक अच्छा रोल प्ले करेंगे। यहाँ पर जो हमारे इलाकों में और ज़्यादातर पाकिस्तान में ऐसे लोग मीडिया में हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, उनको नहीं है पता एथिक्स क्या हैं, हर डिपार्टमेंट के अपने कोड ऑफ एथिक्स होते हैं, कौन सी खबर शाया करनी है, क्या चीज़ कैमरे में दिखानी है, क्या नहीं दिखानी, किससे मुल्क की पॉलिसी को नुकसान होगा, किससे मुल्क की सालमियत के लिए कौन सी चीज़ ख़तरा है, वो तो किसी चीज़ की परवाह नहीं करते। इंशाअल्लाह जो पढ़े लिखे लोग आएंगे इस आ, अपना डिपार्टमेंट तो बहुत इम्प्रूवमेंट आएगी इंशाअल्लाह।
ठीक है, इंशाल्लाह। आप जो जो जूनियर तलबा है उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जूनियर तलबा के लिए यही मैसेज है कि अपना प्रैक्टिकल लाजमी कीजिए आप शुरू से ही। थ्योरी तो हमारी यूनिवर्सिटीज़ में बदकिस्मती ये है कि हमारे पास ऐसी इक्विपमेंट्स नहीं है, हमारे पास ऐसे ज़राए नहीं है कि हम सीख सकें। यहाँ पर सिर्फ थ्योरी पढ़ाई जाती है। हमें चाहिए कि हम प्रैक्टिकल सीखें, जितना हो सके प्रैक्टिकल काम करें। यूट्यूब है, दूसरे इस तरह के ऐसी कई वेबसाइट्स हैं जहाँ से आप सीख सकते हैं, ऑनलाइन आप सीखें। प्रैक्टिकल लाजमी कीजिए, कैमरा लें, जो भी लें, लिखा करें। तो ये तो है भी फील्ड ऐसी कि जिसमें सरासर काम करना पड़ता है।
ठीक है, आखिर में हमारे व्यूअर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
व्यूअर्स को यही मैसेज देना चाहूँगा कि इस वक्त जो हमारे मुल्क की फ़िज़ा है वो हम सब लोग बेहतर जानते हैं कि क्या इसके हालात हैं, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो हमें चाहिए कि इस मुल्क को ज़्यादा से ज़्यादा आगे लेके जाएं। अगर इसको कोई फ़ायदा नहीं दे सकते तो खुदारा इसको नुकसान भी ना पहुंचाएं। और ऐसे लोगों को अपने कानून नाफिज करने वाले इदारों के सामने बेनकाब करें जो हमारे मुल्क को नुकसान दे रहे हैं। अक्सर लोग जानते हैं कि कौन कि, कैसे, किस तरह, कहाँ, कब मुल्क को नुकसान दे रहा है। तो हमें चाहिए कि उन लोगों की निशानदाही करें और उनको इबरतनाक जो है सज़ा दी जाए।
जी, ये देखें नाज़रीन, इन्होंने कहा कि हमें निशानदेही करनी चाहिए सोसाइटी में कि जो बुरे लोग हैं उनको पॉइंट आउट करने की कोशिश करी जाए।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम एक तालिब इल्म से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो।
खैर मुबारक।
जी, आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की?
जी, मैंने इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल की है।
आप अपनी डिग्री का से जो क्रेडिट किसे देना चाहेंगे?
इस अपना इस डिग्री का क्रेडिट सबसे पहले मैं अपने पेरेंट्स को देना चाहता हूँ, उसके बाद अपने टीचर्स को, अपने दोस्तों को और अपने आप को ख़ुद को देना चाहता हूँ।
तो आपने यूनिवर्सिटी में टाइम गुजारा, आपने चार साल गुजारा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की, तो आप अपने जो इलेक्ट्रॉनिक्स के हवाले से क्या आपने सीखा है, जो है लर्न किया यूनिवर्सिटी से?
जी, हमने बेसिकली हमने सबसे पहले हमने बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लर्न की है कि कैसे मतलब चीज़ों की बनती कैसे, उनकी मतलब बेसिक्स क्या है। उसका बेसिक्स को कवर करने के बाद हमने एडवांस इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में भी सीखा है, क्योंकि उन्होंने जदीद टेक्नोलॉजी कहाँ तक पहुँच चुकी है और हमारी साइंस के अंदर कितनी तरक्की हो चुकी है। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हमने यहाँ पर लर्न किया है।
तो इसके बाद आपने आप फील्ड में जाने का इरादा है या आप आगे एम एस या एम फिल करना चाह रहे हैं?
बेसिकली तो वैसे हमारा फील्ड में जाने का इरादा है, लेकिन मतलब जो मुल्क की सूरत हाल के पेश नज़र अगर हमें नौकरी ना मिली तो फिर हम मजबूरन हमें एम एस करना पड़ेगा।
अच्छा, तो आप जो अपने जो जूनियर तलबा हैं उसको क्या मैसेज देना चाहेंगे इस हवाले से?
जूनियर तलबा को ये मैसेज देना चाहूँगा कि आप लोग ये ना देखें कि आप लोग कौन सी डिग्री हासिल कर रहे हैं या इसका आगे स्कोप है या नहीं। आप फ़िलहाल आपका काम है पढ़ना, सिर्फ आप दिल लगा के तालीम हासिल करें हैं। इंशाअल्लाह ताला जैसे वक्त के साथ साथ हालात बेहतर हो, होते जाएंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए खुद ही आसानियाँ पैदा कर फरमाएँगे।
ये कहा जाता है कि सुना है कि जो आई यू बी के इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है बड़ी अच्छी है और मशहूर है, मतलब इसका अच्छा मेरिट भी होता है और इसमें से जो ग्रेजुएट्स होते हैं वो अच्छे टैलेंटेड होते हैं, तो उनकी तो जॉब्स मिलनी चाहिए।
जी, आपने बिल्कुल ठीक सुना है, क्योंकि नाइनटीन नाइंटी नाइन से यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग स्टार्ट है और बहुत अच्छी यहाँ से बैच निकल रहे हैं और कुछ मतलब स्टूडेंट्स जो है ना काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट पे भी लगे हुए हैं। लेकिन बेसिकली ये है कि मुल्क की माशी सूरत हाल इतनी ख़राब है कि मतलब जॉब्स जो क्रिएट करना गवर्नमेंट के लिए बहुत मुश्किल हुआ कर है। अब कोई पाँच एप्लीकेशन आती हैं, मतलब पाँच सीट्स अवेल होती हैं, तो उसके लिए तकरीबन पाँच हज़ार एप्लीकेशन आ जाती हैं। तो आप खुद ही हिसाब लगा लें कि मतलब मेरिट कहाँ तक पहुँच चुका है और कहाँ तक कोई कितना ही स्ट्रगल कर सकेगा।
तो आपने यूनिवर्सिटी में जो टाइम गुजारा, कोई अच्छे लम्हात जो हों जो हमारे साथ शेयर करना चाहें आप?
जी, यूनिवर्सिटी के अंदर हमने बहुत से मतलब अच्छे लम्हात गुजारे कि मतलब कि हम जैसे हम पेपर्स की नाइट में मतलब स्टडी करते थे और सुबह को मतलब पेपर होता था, सारा आउट ऑफ बुक आता था, तो लेकिन फिर भी मज़ा आता जब रिज़ल्ट होता था। लेकिन बहुत हमने अच्छे लम्हात गुजारे हैं, मतलब स्टडी टूर हमने किए हैं, उसके बाद लैब्स किए हैं, परफॉर्मेंस की हैं, हमारी सेरेमनीज़ होती थी, हमारी welcome parties, farewell parties, इंशाअल्लाह ताला दोस्तों के साथ और असातिज़ा असातिज़ा अकराम के साथ हमने बहुत अच्छा वक्त गुजारा है।
तो आपने ये जो क्या कहते हैं जो इस सेमेस्टर सिस्टम में आपने ये डिग्री हासिल की है, तो आप क्या समझते हैं सेमेस्टर सिस्टम बेहतर है या एनुअल सिस्टम बेहतर है?
जी, मेरी नज़र नज़र के मुताबिक मतलब सेमेस्टर सिस्टम ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसमें इंसान मतलब बिज़ी रहता है और तकरीबन डेली इंसान को पढ़ने का मौका मिलता है। जबकि एनुअल सिस्टम के मुताबिक इंसान मतलब सुस्त हो जाता है, वो कहता है कि साल बाद पेपर होंगे तो जब दो तीन महीने रह जाते हैं तो तभी बुक्स उठानी पड़ती है। जबकि सेमेस्टर सिस्टम में ऐसा नहीं होता, डेली की क्विज़ असाइनमेंट्स होती है तो इंसान मतलब डेली पढ़ता रहता है।
आखिर में आप हमारे व्यूवर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं अपने व्यूवर्स को यही मैसेज देना चाहूँगा कि मतलब बी पॉजिटिव और मतलब मुल्क के हालात बेशक बेहतर नहीं है, लेकिन आपको तो मतलब अब जो आपके ज़िम्मे काम है तो एक पाकिस्तानी शहरी होने की हैसियत से आपको वो काम तो अपने सही तरीके से अंजाम दे।
बाकी जो है खुदा पर छोड़ दे, इंशाअल्लाह ताला मतलब दिलों के हाल खुदा बेहतर जानता है, तो इंशाअल्लाह ताला वो वक्त भी करीब नहीं कि जब मतलब पाकिस्तान के हालात बेहतर होंगे।
हम एक और तालिब इल्म से बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद हो।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
आपने किस सब्जेक्ट में डिग्री हासिल की है?
मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल की है।
तो इसके बाद आपका क्या इरादा है कि आप अपनी फील्ड की तरफ जो है देंगे, तवज्जो देंगे, या फिर आप जॉब्स करेंगे या वो स्टडी करेंगे आप?
जी बिल्कुल, मैं मैं बिल्कुल जी मैं करंटली बी ज़ेड यू में इंटर्नशिप कर रहा हूँ, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में। और मैं मेरी पहली प्रेफरेंस जो है वो जॉब है। एट the end अगर मुझे जॉब नहीं मिलती तो इवेंचुअली मुझे फिर वापस <laughs> एम एस के लिए ही आना पड़ेगा। तो मेरी पहली प्रेफरेंस जो है वो जॉब है। टेक्निकल लाइफ में इंजीनियर्स का काम टेक्निकल लाइफ में होता है, एजुकेशन में हम लोग मुझे लगता है सर्वाइव नहीं कर पाते या नहीं करना चाहिए। बेटर है हम लोगों के लिए टेक्निकल लाइफ में प्रिवेल करना।
ठीक है, तो आपका इंटरेस्ट फील्ड की तरफ नज़र आ रहा है जो आप जाना चाहते हैं। तो अभी तक आप अगर फील्ड में क्या प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं आपको?
ये वही प्रॉब्लम है जो आपको हर स्टूडेंट एक ही बात बार बार दोहराता फिरेगा कि कोई आपको यहाँ पे जॉब्स अवेलेबल नहीं है। ये मेरी इंटर्नशिप चल रही है नवाज शरीफ इंटर्नशिप प्रोग्राम के अंडर, तो ये मेरा ख्याल है चार महीने रह गए हैं इसको, इसने ख़त्म हो जाना है। तो इन आठ माह में मैं मुसलसल जॉब सर्च कर रहा हूँ। <clears throat> Luckily मेरा इंटर्नशिप तो हो गई, तो एक किस्म की पॉकेट मनी मुझे मिल रही है हर मंथ। लेकिन जॉब्स का जो है एट the end हमें पता है कि जॉब सेचुरेशन लेवल इस कदर हाई है कि हम लोग अपनी एक्सपेक्टेशंस ही ना रखें जॉब्स के लेवल से, या जो जॉब्स आ रही हैं वो बहुत कम आ रही हैं।
तो आपने यूनिवर्सिटी में जो टाइम गुजारा है, कुछ अच्छे लम्हात जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे?
मेरी नज़र में सबसे अच्छा लम्हा यही था जैसा हमने डिग्री हासिल कर ली है, हमें हमारी मेहनत का सही सिला मिल गया।
आखिर में हमारे व्यूवर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि पॉजिटिव रहें, जो आपका एम है उसे हासिल करने के लिए मेहनत करते रहें। जॉब्स हैं या नहीं है इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आप डाउन, आप लोग अपने आप को कमतर फील करें या कुछ भी करें। जो आपका मकसद है आप उसे अचीव करें और बस बी पॉजिटिव।
ठीक है, thank you so much. आप इस जो डिग्री हासिल की इसका क्रेडिट किसे देना चाहेंगे?
इसका क्रेडिट हम अपने वालिदैन को देना चाहेंगे जिन्होंने हमें बहुत सपोर्ट किया है। तो उसके अलावा अल्लाह ताला ने हमारी मदद की है।
सही, माशाल्लाह। आज के दिन जो आपने सिल्वर मेडल हासिल किया माशाल्लाह, आप कैसा फील कर रहे हैं और इसका क्रेडिट किसको देना चाहेंगे आप?
बस बहुत खुशी हो रही है, अल्लाह का करम है। बस ये क्रेडिट अल्लाह ताला के करम से है और माँ बाप की दुआओं से, और थोड़ी बहुत मेरी भी कोशिश है और उस्ताद उस्ताद की मेहनत है, अल्लाह का करम है बस।
माशाल्लाह, आपको अल्लाह पाक कामयाब करे हर मकाम में। आप इस जो डिग्री को अपना क्रेडिट किसे देना चाहेंगे?
मैं अपने पेरेंट्स को, अपने टीचर्स को और सबसे अजीज़ जो मेरे एच ओ डी चेयरमैन साहब हैं प्रोफेसर डॉक्टर एजाज़ लतीफ़ साहब, उनकी अनथक मेहनत से, उनके मोटिवेशन से बहुत इम्प्रेस हूँ।
आप जो जो डिग्री हासिल की आपने इसका क्रेडिट किसे देना चाहेंगे?
बिल्कुल, मैं अपने वालिदैन को देना चाहूँगा। मेरे वालिदैन की मेहनत थी और मेरी अपनी मेहनत थी, उन वालिदैन की दुआएँ थीं, हमारे असातिज़ा की मेहनतें थीं, तो आज हम डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं अपनी अल्हम्दुलिल्लाह।
ये इस डिग्री का आप क्रेडिट किसको देना चाहेंगे?
इस डिग्री का क्रेडिट तो सबसे पहले वालिदैन को जाता है, क्योंकि उन्होंने अपनी जो कुर्बानियाँ दी हमारे लिए दी ताकि हम किसी मकाम पर आ जाएं, मुल्क मिल्लत की खिदमत करें। और फिर असातिज़ा कराम और डिपार्टमेंट और यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया को जाता है, क्योंकि उन्होंने एक हमें प्लेटफार्म दिया ताकि हम इसी प्लेटफार्म से, ज़ाहिर है कि हमें अब कुछ करना है तो एक प्लेटफार्म से गुजरना पड़ेगा, तो इधर ही से हमें करके कुछ आगे निकलना है।
जी, आपकी कोई जॉब हुई है या आगे कोई आपने एडमिशन एम फिल में लिया है?
अभी तक तो जॉब नहीं हुई, और शायद इसलिए नहीं हुई क्योंकि मैं ख़ुद भी विलिंग नहीं हूँ, लेकिन मैंने मास्टर्स में एम फिल में एडमिशन ले लिया है इसी डिपार्टमेंट में, क्योंकि पहले भी मुझे लगता था कि बेहतर है तालीम हासिल करना है, और फिर अब भी मैं चाहता हूँ कि एम फिल को मैं कैरी रखूँ।
आपने मीडिया स्टडी में डिग्री हासिल की है, क्या आप भी मीडिया में आना पसंद करेंगे कि नहीं?
जी, मैं मीडिया में आना ज़रूर पसंद करूँगा, क्योंकि एक अच्छा शोबा है, बेहतरीन शोबा है, और आने वाला वक्त क्योंकि मीडिया का दौर है, उसी हवाले से हमने किस तरह से सोसाइटी को पोर्ट्रेट करना है और फिर किस तरह से आ, मुसलमान कल्चर को दुनिया के सामने रखना है।
इसी हवाले से, मीडिया के हवाले से, आप क्योंकि मीडिया के स्टूडेंट हैं, हम सोशल मीडिया के हवाले से बात करना चाहेंगे। आपको पता है कि सोशल मीडिया आजकल जो है नेगेटिविटी भी फैला रहा है, तो as a being a media study के स्टूडेंट आप सोशल मीडिया में इम्प्रूवमेंट या पॉजिटिविटी आप क्या रोल अदा कर सकते हैं सोसाइटी के लिए?
सोशल मीडिया में एक्चुअली हम सोशल मीडिया को इस तरह से पोर्ट्रेट नहीं कर सकते कि वो नेगेटिविटी फैला रहा है। सोशल मीडिया पर असल में एक जो चीज़ आ गई है ना, पब्लिसिटी, इश्तिहारात, तो इश्तिहारात की चक्कर में जो जिस तरह की पोस्ट और स्टेटस वगैरह दिए जाते हैं, एक मतलब कि वो अपने इस चक्कर में होते हैं कि कमाया जाए, वो अर्निंग को सिर्फ देख रहे हैं, उनका एक एम बना हुआ है कि अर्निंग करनी है, लेकिन वो ये नहीं देखते कि इसमें मुल्क का नुकसान क्या है, जो हमारी इंटरनेशनल पॉलिसी है उस पर क्या ख़तरा पड़ रहा है, या दूसरा अगर कोई हमारे पोर्ट्रेट कर रहा है तो हमने किस तरह से डिफेंड करना है करना है उस चीज़ को। मसला ये है कि हमें एक तरीक़ाकार नहीं पता कि हमने डिफेंड भी किस तरह करना है, और जिन लोगों के हाथ में है वो सोशल मीडिया जिस तरह से वो रेगुलेट कर रहे हैं उनका वो अंदाज़ बिल्कुल गलत है। तो इस हवाले से अगर क्वालिफाइड और ट्रेंड बंदे लाए जाएँ जिन्हें काम का पता हो, जिन्होंने डिग्री की हुई हो, या फिर जो जानते हों कि किस तरह से चीज़ को आगे लेकर चलना है, तो अगर उनके हाथ में हो तो बेहतर हो जाएगा। लेकिन अगर इस तरह से चलता रहा जो बिल्कुल नॉन क्वालिफाइड हैं, सिर्फ अर्निंग जिनका मकसद है, तो वो तो फिर नुकसान की तरफ ही लेकर जाएंगे ना। वो तो सिर्फ मनी को देखेंगे, मनी किस तरफ जा रही है, मनी मगरिब में जा रही है वो मगरिब की तरफ चले जाएंगे, मगरिब में अब पता नहीं सूरज डूब रहा है किस हालत में है, लोग क्या कर रहे हैं, वो तो फिर मगरिब को ही लेकर चलेंगे ना।
अच्छा, आपका जूनियर जो तलबा हैं उनको आपका क्या मैसेज है कि वो आप पढ़ाई पे अपने ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें ताकि वो अच्छे ग्रेड्स ले सकें, अच्छे जो सीख सकें?
जूनियर को मैं यही पैगाम देना चाहूँगा कि वो ना सिर्फ ग्रेड्स अच्छे लें, एज़ वेल एज़ वो ग्रेड्स के अलावा भी अपने आप को स्टूडेंट लाइफ में ये नहीं है कि चार साल उन्होंने बस डिग्री करनी है और उसके बाद ख़त्म हो जाना है, उसके साथ साथ वो काम भी करें, प्रैक्टिकल काम करें, फील्ड में जाएं, अखबारात में काम करें, रसाइल जराइद वगैरह सब जगहों पर जाएँ, काम करें, काम को पहले सीखें। ये नहीं है कि जाकर चले जाएँ और जी हमें सिखा दो, पहले वो ख़ुद अपने तौर पर भी कोशिश करें। आजकल इंटरनेट का ज़माना है, हर चीज़ आपको इंटरनेट पर अवेलेबल है, किस तरह से आपने किस चीज़ को करना है, सब चीज़ें खुल जाती हैं, हर चीज़ का प्रोसेस बताया जाता है वर्बली, थ्योरेटिकली, और बाकायदा वीडियोस बनी हुई हैं, आप वो देखें तो आप सीखने में आपके लिए कारगर हैं।